आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप वन लाइन में आनलाइन रेट किस प्रकार चेक करेंगे क्योंकि बहुत सारे लोग आनलाइन रेट चेक करते समय गलती कर देते हैं जिससे उनको सिपेट में लाफ हो जाता है तो अगर आप रेट चेक करते समय प्रापर बातों का ध्यान रखेंगे और उसके बाद बुकिंग करेंगे तो आप प्राफिट मेंकिंग सिप्मेंट कर सकते हैं तो अगर आप फर्स टाइम उमारे चैनल पे आए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें और चलिए शुरू करते हैं वन लाइन में रेट चेक करने के लिए आपको वनलाइन.com इस वेपसाइट पे आजाना है अब यहाँ पे आपको लागिन का अप्सन दिखाई दे रहा है तो यहाँ से हम लागिन करेंगे जैसे ही लागिन होंगे तो हमारा होम पेज इस प्रकार से दिखाई दे देगा यहाँ पे आपको जो dashboard दिखाई देता है इस पे आपके पूरे shipment और आपके जो pending task है उन सभी की यहाँ पे आपको summary लगभग मिल जाती है जैसे यहाँ पे हमको दिखाई दे रहा ready for BL print यानि एक BL हमको print करने के लिए हमारी BL जो है ready है और एक BL ready है release के लिए तो यहाँ पे दो हमको BL से related यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं उसके अलाबा आप देखेंगे तो quick access यहाँ पे दिया हुआ है जो कि बहुत ही अच्छा है आप सीधे यहाँ से click करके booking का request place कर सकते हैं BGM submit कर सकते हैं shipment का यहाँ पे overview देख सकते हैं और यहाँ से quote निकाल सकते हैं यानि rate देख सकते हैं इधर आप schedule चेक कर सकते हैं tracking से shipment को track कर सकते हैं बाकि अप्षन detailed आप्षन आपको इधर left side में मिलेंगे price rate देखने के लिए आपको यह वाला आप्षन है rate और आपको यहाँ पे tariff है booking के लिए इस वाले आप्षन से documentation के लिए इस से shipment को manage करने के लिए इस चे advice होगेरा देखने के लिए आपको finance वाले आप्षन में जाना पड़ेगा अभी हम आपको यहाँ पे rate चेक करके बताएंगे कि rate कैसे चेक करना है उसके लिए launch one quote में आप click कर देंगे दे रही इसको आप आगे पीछे करके यहाँ से चेक कर सकते हैं और अगर आप उसी को select करना चाहते हैं तो यहाँ से select कर लेंगे तो आपको कुछ type नहीं करना पड़ेगा direct आपको rate मिल जाएगा अब आपको नए location से rate चेक करना है तो यहाँ पर आप origin में loading port डाल देंगे उसके बाद यहाँ आप discharge port डाल देंगे destination का जो भी port होगा तो हम नवाशेवा डाल देते हैं देखें यह CYCY है carrier yard तो हमने P.O.L. औ.P.O.D. यहाँ पर डाल दिया है अब वो second इसके बाद आपको container select करना है कि आपको किस type का container चाहिए 20-40 refer तो अभी हम आपको बताने के लिए 20 select कर लेते हैं after that यहाँ पर आपको quantity select करना है कितने container चाहिए तो यहाँ से आप इसको बढ़ा सकते हैं और इधर से आप घटा सकते हैं इसके अलाबा अगर आपको दो तरह के container का rate देखना है तो यहाँ add करेंगे आप तो आप दोसरा suppose आपको 20-40 दोनों का देखना है तो आप यहाँ 40 select कर लेजे और यहाँ उसका आप डाल दीजे कितने container का चाहिए अब commodity में यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर already cargo डला हुआ है कि यह mixed cargo normal by default यह होता है कि यह आप general cargo के लिए rate देख रहे हैं उसके बाद अब visual available date यह यहाँ पर जो one line का है बहुत ही specific feature है और बहुत ही शांदार है जैसे ही हम यहाँ पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कब कब available है और rate क्या है यह बिलकुल flight जैसे आप बोग करते है date wise आपको दिखाता है कि किस date में कितना rate है और availability क्या है तो आप अगर अपने mouse के pointer को किसी date में ले जाएंगे तो आपको दिखाई देगा कि price क्या है available है या नहीं तो आप यहाँ पर click कर सकते हैं उसके बाद get quote में click करेंगे आप देखें शिंगापुर से नवाशेवा का यहाँ पर अगर आप 120 और 140 यहाँ पर लेते हैं तो यहाँ पर आपको यह rate आपको दिखाई दे रहा है 1642 16 फरवरी को 17 को rate थोड़ा बढ़ गया है तो यह पूरी तरह से dynamic है और demand supply के हिसाब से rate बढ़ता या घटता है अब अगर आपको कुछ दिक्कत है तो आप chat with an expert से यहीं पर chat कर सकते हैं आपको कहीं काल लग करने की जरूरत नहीं है ना आपको इनके sales PIC को mail करने की जरूरत है पूरी तरह से one line automated है और आप बहुत ही आशानी से इसको use कर सकते अब यहाँ पर आपको show का option दिखाई दे रहा है तो अगर आप show करेंगे तो यहाँ पर आपको detail में दिखाई देगा कि जो cut up है documentation का 10 PEP का है उसके बाद अगर print के बात करें तो basic ocean print जो है 20 feet का यहाँ पर 200 है और 40 का 300 इसके बाद अगर आप देखेंगे तो जो origin यानि loading port के charges है dock की यहाँ पर BRP 140 है और यहाँ पर bunker सरचार्ज कुछ लग रहा 174 per 20 feet and 348 40 feet का इसके बाद यहाँ पर arrive seal fees आप देख सकते है 20 का 25 है और 40 का भी shame है अब अगर POD की बात करें तो यहाँ पर destination के charges आपको सारे मिल जाते हैं कि यहाँ पर आपको कौन कौन से charges determination पर लगने वाले हैं तो यहाँ से आपको POD के charges भी मिल जाते हैं तो आपको within a click आपको शारा detail घर बैठे online आप यहाँ से check कर पाएंगे और अपने shipment को आसानी से book कर सकते हैं manage कर सकते हैं तो अगर आपको rate accept है तो आप accept में click करके और आप rate को accept कर सकते हैं और booking place कर सकते हैं और बाकी नीचे आएंगे तो आगे पीछे के date यहाँ पे आपको सारे दिखाई देंगे और मिल जाएगा अब अगर आप इस code को shape करना चाहते हो तो आप इसको save कर सकते हो आपके computer में यह shape हो जाएगा अब अगर आपको यहाँ पे booking भी करना है तो आप जैसे accept करेंगे यहाँ पे आएंगे इसके बाद आप contact draft होगा फिर booking आपका शम्मेट होगा रेधर आपको time दिखा रहा है इसके अंदर आपको करना है और यहाँ पे आप save code में जो भी हमने shape किया है वो भी आप यहाँ से check कर सकते हैं और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आप इसको start भी कर सकते हैं जैसे आप e-commerce website पे करते हैं ETD कहीं sharp से कर सकते हैं ETA कहीं sharp से कर सकते हैं Chippist कर सकते हैं Qcast कर सकते हैं यानि सबसे सस्ता count सा है सबसे fast count सा है तो जो भी आपका requirement है आप बहुत इजली यहाँ पे one line से आप देख सकते हैं अब आज आते हम rate and tariff पे तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे tariff में चले जाएंगे तो आपको detention, demurage और free days यह सारे charges यहाँ पे मिल जाएंगे जिसके लिए हम detail में video बना देंगे, video काफी बड़ी हो जाएगी hope video आपको पशंदाई होगी, अब आप आशानी से one line का rate चेक कर पाएंगे उसको analyze कर पाएंगे, booking place कर पाएंगे first time आप आए हैं तो चैनल को subscribe कर लें इस प्रकार के content आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे और आप मिलते हैं एक next video के शाथ, तब तक के लिए अन्यवाद